नवश्कार स्वागत आपको हमारे चैनल पे हम बात करते हैं पसिं přंगेल में ममता बैमेर जी बोखला गयी है और किस तरा से टरी हुई है जिस तरह से भारतिजन्ता पारटी की आंजी अब पसिं बंगाल की वो चल रही है और जो 2021 21 में जो चुनाव होने जा रहे हैं उसमें से कितने उनके जो त्रिनमूल कांगरिस के जो बड़े बड़े दिगज नेता थे जो उनके खास सिपह सलार थे वो त्रिनमूल कांगरिस को छोड़ करके भारती जनता पार्टी को जोईन कर रही है जिस तरह से देखा जा रहा है कि देश में जो अस्थादी निखाहें के जो चुना वाले चुना वाहे हैं उसमें पूरा-कपूरा भारती जंता-पार्टी के पक्षमे गया है इस से भी ममता बनेर जी गभड़ा गयी है जिस तरह से ममता बनेर जी पूरे राज्य के कर ती ती मुश्लिम बोटों को लुआने के लिए उनके बक्ष में बोलती थी और एक छेत्रवाद और धर्म की राजनीती करती थी तो वह बहुत दिन तक चलने वाला नहीं है क्योंकि वहां पर जनता समझ गेगी कि ममता बंडर जी किस तरह से जो है तुष्टिकर रही है जब कि ऐसा नहीं है भा बुख्या जो सलाकार थे और उनके खासम खास मंत्री चे सुबेंदो अधिकारी इस्तिपा दे दिया है क्योंकि मंता बंडर जी का जो धुल्मल रवया है और जिस तरह कि वह राइनीती कर रहे हैं तो उनके यहां से जो भी समझदार जो नेता है वो उनके विधायक है वो अभी इस्तिपा दे रहे हैं और हो सकता है वो भारति जनता पालिटी की जब यह वहां पर अमित्छाजी जाएंगे और तफाकत तमाम जो भारति-जनता पालिटी के जो नेता वह पर संबोदन करेंगे तो उसके बीच में वो जो उसमें वो शामिर हो जाएंगे ऐसा कयास यहां था रहे हैं हमाँसार चूर रहे हैं राजनितिक पुश्टेसक पवांत आख़र इंहों ने पूरे बंगाल का जो बिच। सन्किया है और आप बंगाल में किस तरह ची यो राजनिति видео किस तरह पस्चिम बंगाल में वामपंतियों की लगातार 15 साल गुंडागर्दी जेलने के बाद लोगों को ये लगा कि कम से कम यहां बदलाव होना चाहिए क्योंकि वामपंतियों का जो लोगों ने हिसाब देखा कि आए दिन हरताल आए दिन धरने और परदर्शन जनता उब गई क्या आप देखिए कि वामपंतियों का जो हिसाब है वो देखा कि इंडिस्ट्री वालों को भी वो उगाई करती थी अगर कोई पैसा नहीं देगा उनको तो उसके भार लाल जंडा लगा देंगे फिर हरताल करेंगे और कमपनी वाले को छोड़के ही जाना पड़ेगा या तो उनकी ब्लैक मेलिंग में आना पड़ेगा और इसलिए आए दिन वहां हरताल और धरने परदर्शन चलते थे बमों से डेसी बम बनाने का लेकर और वहां आम जंता को डराना धंकाना और हमले कर देना ये ट्रेंड था पच्चिम बंगाल में और इसलिए लोगों ने एक बदलाओ के लिए टी-मसी को वोट दिया टी-मसी को लाए कि कम से कम ममता बेनर जी अब कुछ नया लाएगी और जो शान्ती इस्थापित होगी कलकता में पच्चिम मंगाल में किसान जो आत्मत्या कर रहे हैं वो आत्मत्या नहीं होंगे और कलकता में विकास होगा लेकिन हुआ क्या ममता बेनर जी जब आ गई शत्ता में तो आप देखिए केंदर की तरफ से जो योजनाएं चलाई जा रही हैं उसको योजनाओं को वो रोक देती थी तो आप देखिए कलकता में हावडा बिरीज और हावडा रेलवे स्टेसन के आसपास बहुत बीड़ बार रहती है एक तरह से ट्राफिक रेंगता है तो जरुत महसुस हुई के जैसे सबी मेट्रो सिटीज में मेट्रो बन रही है कलकता में भी मेट्रो बने है लेकिन ममताव एनरजी ने इसलिए उस योजना को रोक दिया क्योंकि वो केंदर सरकार में मोधी सरकार बैठी है केंदर में और अगर ये मेटरो बनती है तो कहीं इसमें मोधी को श्रे न चला जाए कि मोधी सरकार आई तो ये मेटरो बनी और इसलिए वो योजना ही रोक दी इस तरह से इसने विकास को रोका और गुंडागर्दी को इसकर दर बढ़ावा दिया कि आप देखिए कि वहाँ जो चाहे जब चाहे वहाँ किसी की हत्या कर देती है राजनितिक हत्या है जितनी जादा पच्चिम बंगाल में हुई है दू अधिकारी जो छोड़ कर जाने की जिन्होंने अब घोशना कर दी टीम सी से स्टिफ़ा भी दे दी आया है वो इतने बड़े लीडर हैं कि उन्होंने टीम सी के एक तरह से अगर कहें तो सुरुवाती दोर के वो नेता है और टीम सी को बनाने में उन्होंने सहयोग किया है दो हजार नो में नंदी ग्राम में वाम पंतियों के द्वारा जो भूमी अधिकरेंड की गई थी उसके विरुद उन्होंने एक आंदोलन चलाया था बहुत बड़ा और उसमें मम्ता बेनरजी की मदद की उस आंदोलन में उसके कारण से दो हजार ग्यारा में जब चुनकर अलक्षन हुआ तो दो हजार ग्यारा के अलक्षन में लगवग 80 से 90 सीटे ऐसी थी जहां शुवेंदू अधिकरी के उस आंदोलन के कारण ग्रामी ने इंचल में एक दबदबा बना और जिसके कारण टीमसी ने किलियर स्वीप किया वाम पंतियों को हरा दिया और उसमें श वेंदू अधिकारी को वो समान टीमसी में नहीं मिला आज टीमसी में जो ममतब एनरजी बढ़ावा दे रही है वो खुद के भतीजे को आगे बढ़ा रही है सारे फैसले वही करता है और इसलिए जो बड़े बड़े लीडर हैं वो देख रहे हैं कि हमारे पार्टी में रह विसरजन को रोक लगाएंगे ये कह करके करोना काल चल रहा है तो महरम में कैसे होगा भाई और इसलिए हाई कोट को बीच में दखल देना पड़ा तब जाके वो मूर्ती विसरजन हुआ नहीं तो ममतब एनरजी तो एक वर्ग को खुश करने के लिए किसी भी हद तक जाने को तयार है और ये चीजे जब देखी वहाँ लीडरों ने तो उन्होंने मन बनाया कि देखिये ममतब दिदी या तो आप सब को समान रूप से लेके चलें या तो यहाँ विकास होने दें जो विकास केंदर से आ रहा है जो केंदर की योजना है चाए वो परधान मंतरी आव कि चुन-चुन के लोगों को मारा जा रहा है भाजपा के लोगों संग के लोगों हिंदुवादी लोगों उनको घरों से निकाल कर मार दिया जाता है उनके घरों में आग लगा दी जाती है या तो बम फैंक दिया जाता है पुलिस में कंप्लेंट करने जाओ तो पुलिस इस स आक्रोश है जनता के अंदर और इस आक्रोश को जो नेता भाप रहे हैं वो समय रहते अभी छे महीने लगबग चुनाओं में है पच्ची मंगाल में तो वो समझ रहे हैं कि अभी जनता के बीच क्या मूँ लेके जाएंगे अगर अलक्षन में हम गए तो और इसलिए जो समझ सद्वी हैं या एक्स एमले हैं वो बड़े बड़े अधिकारी छोड़ करके धीरे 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 बीजेपी का दामन थामेंगे क्योंकि अब उनको सब को लग गया है कि इस देश में अगर आगे आने वाला कोई पार्टी ऐसी है जहां राजनितिक भविश है तो वो भाजप दीदी और उनकी पुलिस और उनके कारे करताओं का भै इस भै के कारण अभी बोलते नहीं हैं मौन हैं लेकिन अलेक्शन का मौका आएगा तो हम वोट करेंगे और इसको उखाड फैंकेंगे यह तै कर चुकी है जनता अब आप समझिए के टीमसी के गुंडों की कितनी होंस दिया है कि बिलकुल पच्चे मंगाल में पूरी तरह भैका वातावरन है ममता बेनरजी ने भैका माहूल बना दिया है और वो सोच दिये के डरा कर लोगों को वोट टीमसी के पक्षमे ले लेगी मतलब भाजपा के या हिंदुवादी जो लोग हैं जो ममता के विरुद्ध हैं वो सोच रही है कि उनको घर से ही ना निकलने दिया जाए उनको इतनी दहसत में ला दिया जाए और इसलिए लोग मांग कर रहे हैं कि अगर निश्पक्ष चुनाओ पच्चिम मंगाल में कराना है तो पहले राश्पती सासन लगाईए ममता बेनरजी को उखार फैकिये नहीं तो ये निश्पक्ष चुनाओ होने ही नहीं देगी जो टीमसी के गुंडे हैं इनके होसले इतने बड़े हुए हैं कि पार्टी के अध्यक्ष अगर भाजपार रूलिंग पार्टी है इस समय और उसके अध्यक्ष की गाड़ी को घेर कर जान से मारने की पूरी प्ला के तीन आईपियस अधिकारी जिनको ये जाम माना जा रहा है कि वो जो है के लास विजए बर गिया और जेपी नड़ा के जो ये वहां पर सभा थी और उनका जो रूट था उसकी जुम्मेदारी दी गई थी जिनको सुरक्षा की ऐसे तीन आईपियस को केंडर ने ये धारा छे एक के तहट उनको केंडर बुला सकता है ये कानून में लिखा है और इस कानून के तहट उनको दिल्ली वापस बुलाया है तो ममताव एनरजी की बोखलाट देखिए कि वो केंडर से ही बिढ़ गई और वो कहती है मैं इन अधिकारियों को नहीं भेजूंगी तू को ही इस देश के बाबा साब अमबेड करके सम्मिधान के उपर हो क्या इस देश के सम्मिधान के सब नीचे हैं सम्मिधान देश का सबसे उपर है और वो सम्मिधान कहता है के देश में जहां भी IPS और IES अधिकारी नोकरी कर रहे हैं केंडर अगर उनकी आवश्यक्ता कहीं और सम होगा रहा है ममता बेनर जी कैसे रोक लेगी नोकरी से जाएंगे वो अधिकारी भी अगर वो ममता बेनर जी के खास बनकर कारे करता बनकर नोकरी करना चाहेंगे तो जैसा की कर रहे हैं जैसा की सुनने में आ रहा है कि वो आई पेस अधिकारी ममताब एनरजी के बिलकुल खास है अब वो खास क्या होता है राजनितिक लोगों का कोई खास नहीं होता आज सत्ता में ममताब एनरजी है कल को कोई भाजपा आ जाएगी तो उन अधिकारियों का फिर क्या होगा नोकरी तो करनी है ना तो नोकरी करनी है तो नोकरी करी है सम्म वो आज तक हुए है वैसी तो हमेशा वो जहर उगलते हैं जो जहर का विरोध हमेशा भाजपा करती है और आज वो कहती है कि नहीं ये तो भाजपा से पैसे लिए हुए है ये तो भाजपा के लिए काम कर रहे हैं तो उनको अब लगने लगा है शायद कि अब जिनके तुष् लड़ी उसने और एक तरफा ये घोशना तक कर दी कि देखती हूं सी ए लागू कैसे होता है कौन यहां से पच्चिमा ये बंगाल से निकालता है इन रोहिगा हैं को मैं इनको राशन कार दूँगी मैं इनको सुविधाएं दूँगी अब आज उनको कैसे लग रहा है कि मुस ये भी इस देश के हित में नहीं हैं ये विदेशी हैं ये बहार के आए हुए हैं और ये वो लोग हैं जो इस देश के बारे में कभी नहीं सोचेंगे उनकी वज़े से सारे मुस्लिम बर्क बज़नाम हो रहा है और इसलिए वो खुद चाहते हैं कि रोहिग्या वापस है बाकी इसी लिए कोई वर्ग जो है उनको समझता है नहीं और अगले आने वाले चुनाओं में ये तो पक्का हो गया कि टीम सी के पास मैं कह रहा हूँ पार्टी खड़ा करने के लिए ना सीटों पर वो व्यक्ती नी मिलेंगे उन्हें ढंके बस अपने बतीजों के दोस्तों को करते रहने वाँ और अच्छे अच्छे लोग जो भी राजनिती में हैं वो सब आप देखना अगले छे महीने नहीं अगले दो महीने के अंदर अंदर साब भाजपा जोइन करने वाले हैं